आपको शायद यकीन ना हो, लेकिन आपकी पसंदीदा फिल्म Kaho na pyar hai 22 बरस की हो गई है। जी हाँ, 21 जनवरी 2000 को रिलीज हुई इस फिल्म में हम सभी को फिल्म देखने का नज़रिया बदल दिया। फिल्म की कहानी, डायलॉग, गाने, एक्टिंग सब कुछ इतना शानदार था कि आज भी ये फिल्म हमें अच्छे से याद है। ये फिल्म सदी की पहली ब्लॉकबस्टर थी और इसने तहलका मचा दिया था। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं इस फिल्म के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। Guinness book of world record. Kaho naa pyar hai का नाम 2002 में Guinness book of world record में शामिल किया गया था। इसकी वजह यह थी कि फिल्म पूरी दुनिया में सबसे अधिक अवार्ड जीतने वाली फिल्म बनी थी। इस फिल्म ने अपनी रिलीज के बाद बानवे अवार्ड जीते थे। ऋतिक ने तोड़े तीस हजार दिल। 2000 में रिलीज हुई ये फिल्म सदी की पहली ब्लॉकबस्टर थी। इस फिल्म ने ऋतिक को रातों रात पूरे देश की दिल की धड़कन बना दिया था। Hritik roshan को इस फिल्म के बाद करीब तीस हजार मैरिज के प्रपोजल मिले थे, लेकिन इस फिल्म की सफलता के बाद ही ऋतिक ने अपनी गर्लफ्रेंड सुजैन खान से शादी करके सभी का दिल तोड़ दिया था। करीना कपूर थी पहली चॉइस। इस फिल्म के लिए ऋतिक के अपोजिट करीना कपूर को साइन किया गया था। उनके साथ कुछ सीन भी शूट किए गए थे, लेकिन करीना कपूर ने कुछ ही दिनों की शूटिंग के बाद ये फिल्म छोड़ दी थी और उनकी जगह न्यू कमर Amisha patel को लॉन्च किया गया था। इस फिल्म ने रातों रात अमीषा को भी स्टार बना दिया था। ऋतिक भी नहीं थे पहली पसंद। भले ही Kaho na pyar hai से राकेश रोशन ने अपने बेटे Hritik roshan को लॉन्च किया, लेकिन सूत्र बताते हैं कि ऋतिक इस फिल्म के लिए उनकी पहली चॉइस नहीं थी। राकेश असल में किसी खान के साथ ये फिल्म बनाना चाहते थे, लेकिन ऋतिक की रिक्वेस्ट पर उन्होंने उन्हें लॉन्च किया था। आराधना 1969। राकेश रोशन ने एक इंटरव्यू में बताया कि इसकी प्रेरणा उन्हें उन्नीस सौ उनहत्तर में आई फिल्म आराधना से मिली थी। आराधना अपने दौर की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक थी, जिसमें शर्मिला टैगोर और राजेश खन्ना ने लीड रोल निभाए थे। अंडरवर्ल्ड का हमला। फिल्म कहो है ना प्यार है इतनी बड़ी हिट साबित हुई थी कि इस पर अंडरवर्ल्ड के लोगों की नजर रही। अंडरवर्ल्ड के कुछ डॉन इस बेहद सफल फिल्म के प्रॉफिट का कुछ हिस्सा चाहते थे। ऐसा न करने पर राकेश रोशन पर हमला हुआ था। राकेश पर उनके ऑफिस में ही दो गोलियां चली थीं, लेकिन ऊपर वाले की दया से वो बच गए थे। दो क्लाइमैक्स किए गए थे शूट। इस फिल्म के लिए दो एंडिंग शूट की गई थी। एक एंडिंग में राज की भी मौत हो जाती है और सोनिया अकेली रह जाती है। वहीं दूसरी एंडिंग में राज बच जाता है और सोनिया के साथ खुशी-खुशी जिंदगी बिताता है। लोगों को ये फिल्म पसंद आए, इसीलिए इसके लिए फाइनली हैप्पी एंडिंग चुनी गई थी।
बेहतरीन म्यूजिक एल्बम। इस फिल्म का म्यूजिक इतना शानदार था कि आज भी फैंस को इसके सभी गाने याद हैं। इस फिल्म के गीतों को म्यूजिक दिया था ऋतिक के चाचा राजेश रोशन ने। साल 2000 में कई बड़ी फिल्मों के म्यूजिक एल्बम को पीछे छोड़ते हुए Kaho na pyar hai के 1 करोड़ म्यूजिक एल्बम और कैसेट बिके थे। ये अपने आप में भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड था। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।